देखे दोस्तों यदि आप 10 वी पास हैं तो अभी आप लगों के लिए एक बहुत ही बड़ी हाँ विभाग में वेकेंसी निकल के आ गया है दोस्तों यहाँ पर टोटल सीट जो निकला है 677 है लेकिन आप 315 पोस्ट के लिए ही अपलाई कर पाईएगा maximum student ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि बाकी जो 365 पोस्ट है न इस पर थोड़ा से experience मांगा है अलग अलग तरह का qualification मांगा है लेकिन यह जो 315 पोस्ट है MTS का इस पर केवल 10 पास का होना जरूरी है यदि आप simple 10 पास हैं तो आप यह वाला पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हो तो यह वेकेंसी दोस्तों निकाला गया है IB में IB का मतलब होता intelligence bureau जिसको बोलते हैं भारत सरकार का खूफिया बिभाग तो दोस्तों इस बेड़ो में आपको short में information देंगे detailed वीडियो इसका बहुत जल्द आएगा अभी समझ लिजे कि कौन सा वेकेंसी आया है और कौन सा व वाला सीट के लिए आप अप्लाई करोगे अप्लाई डेट की बात करेंगे तो 14 10 से ले करके ध्यान दीजे 13 11 2023 तक इसका अप्लाई होगा इस बात को याद रखेगा इसके बाद अप्लाई करेंगे इसमें 500 रुपे पेमेंट लग रहा है जैनरल OBC EWS को बाकी का दूस्तों 400 पेमेंट लगेगा महिलाओं का भी इतना ही पैसा देना होगा ठीक है यह इसका डीटिल अब बात करेंगे दोस्तों कि एज कब से काउंट करेगा तो 13 11 2023 से आपका एज काउंट होगा ठीक है वीडियो पर आप लोग अंत तक बने रहेगा इस सरकल के बारे में भी थोड़ से आपको जाना चाहिए देखिए 13 11 2023 तक इसका एज काउंट करेगा इसी दिन तक आपका उम्र हो जाना चाहिए एज की बात करेंगे तो कम से कम 18 साल अधिक से अधिक 25 साल है तब आप हमको भर सकते हैं यह हम बता रहे हैं यू आर का यानि जनरल कैटिगरी का रिलेक्सेश ब्योरो अब बात करेंगे दोस्तों यह वाला सरकल मैंने ड्रॉ क्यों किया तो दोस्तों आज आप लोगों को मैं खुल कर बताना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल से जूड जाईएगा ठीक है हमारा जो सेकेंड वाला चैनल है जिसका नाम है मोहन फैमिली ब्लॉग नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप उसको जहूर से जहूर सब्सक्राइब कर लिजेगा डेली दोस्तों वीडियो में नहीं बोलता हैं लेकिन मैं चाहता हूं कि आप मेरी फैमिली मेंबर हैं तो मेरे सेकेंड वाले चैनल से भी आप जूड़िए और वह अमीद करेंगे दूस्तों आप लोगों को समझवा आ गया है चली मिलेंगे नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए जाएंद